अच्छा स्टूडेंट्स भाई पहले पार्ट में आपका हो गया था डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन, आज हमको पढ़ना है डिस्कवरी ऑफ प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई थी, उससे पहले कैथोड रेज की डिस्कवरी हुई। इसी तरह से जब प्रोटॉन की डिस्कवरी होगी तो उससे पहले एक रेज की डिस्कवरी होगी, कैनाल रेज की। उसी से पता लगेगा कि भाई प्रोटॉन कहाँ कहाँ कैसे है। अच्छा, इसके लिए गोल्डस्टीन साहब एक एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। एक्सपेरिमेंट वही वाला दोहरा रहे थे कि जो कि जूलियस प्लकर ने किया था। वही उन्होंने क्रूक्स ट्यूब ली। इस क्रूक्स ट्यूब में लो प्रेशर पर हाइड्रोजन गैस को भर दिया। उसके बाद इसमें दो प्लेट लगा दिए, मतलब दो इलेक्ट्रोड लगा दिए। और जब इन्होंने इसमें हाई वोल्टेज का इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो उन्होंने देखा इधर आपका एनोड था और इधर मान लीजिए कैथोड है, तो उन्होंने देखा कि एनोड के पीछे तो ग्रीन कलर की फ्लोरोसेंस आ रही थी, जो कि आनी भी चाहिए थी, पहले जूलियस प्लकर साहब देख ही चुके थे। लेकिन दिक्कत एक हुई कि यहाँ जो एक फ्लोरोसेंस कैथोड के पीछे भी आ रही थी, इसका मतलब एक रेज तो इधर को जा रही है जो कोलिजन करके फ्लोरोसेंस ला रही है, और एक रेज इधर को जा रही है, इसका मतलब एक नई रेज यहाँ पर पता चली। अच्छा, अब उसको समझ नहीं पाए थे कि आखिर हुआ ऐसा क्यों। तब उन्होंने देखा कि इस उन्होंने कैथोड को देखा सही से चेक करके, तो पता लगा इस कैथोड में छोटे छोटे सुराख बने हुए थे, छोटे छोटे होल थे। ये पोरस कैथोड गलती से वो यूज कर बैठे थे। उन्होंने सही कैथोड को लगा करके देखा, तब यहाँ रेज उत्पन्न नहीं, तो यहाँ रेज की ओरिजिन नहीं हुई। इसका मतलब वो समझ गए कि एक ऐसी रे है जो छोटे छोटे होल में से पास हो जाती है। अब छोटे छोटे होल में से पास हो रही थी, इसलिए इसका नाम इन्होंने रख दिया कैनाल रेज। अच्छा, ये कैनाल रेज क्यों आई, कैसे आई, इसको समझने से पहले एक बार ये समझ लीजिए कि जो कैथोड रेज की ओरिजिन हुई थी उसका रीजन क्या था, वो कैसे कैसे बनी थी कैथोड रेज। तो एक बार फिर जाते हैं जूलियस प्लकर वाले एक्सपेरिमेंट में। देखो, जब इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करते हैं, इसमें हमने भर रखी है हाइड्रोजन, यानी कि हाइड्रोजन में क्या होता है, एक तो उसका प्रोटॉन होता है जो उसका न्यूक्लियस है, और उसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो मैं इसको ऐसे शो कर देता हूँ, ये उसका न्यूक्लियस हुआ और ये इसका इलेक्ट्रॉन है, ये उसका न्यूक्लियस है, ये उसका इलेक्ट्रॉन है, ये न्यूक्लियस हुआ, ये इलेक्ट्रॉन हुआ। इस तरह से हम इसको शो कर लेते हैं। जब इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास की जाती है तो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, हाई वोल्टेज पर इलेक्ट्रॉन यहाँ से बाहर आ जाते हैं और इलेक्ट्रॉन बाहर आकर के इस गैस पर कोलिजन करते हैं। जब उस गैस को कोलिजन करेंगे तो उस गैस को आयनाइज कर देंगे, मतलब वो सारे इलेक्ट्रॉन को यहाँ से निकाल लेते हैं। अब इधर आपका था पॉजिटिव चार्ज, इधर था नेगेटिव चार्ज।
अब इलेक्ट्रॉन पर क्योंकि नेगेटिव चार्ज होता है तो इलेक्ट्रॉन किधर चलेंगे? इस साइड चलेंगे। अब इलेक्ट्रॉन का साइज़ बहुत छोटा होता है तो इस प्लेट में आर पार निकल जाते हैं और निकल करके यहाँ ग्रीन कलर की फ्लोरोसेंस हो जाती है। जूलियस प्लकर साहब के टाइम वो क्यों नहीं हो पाया था? क्योंकि प्रोटॉन का साइज़ इससे इलेक्ट्रॉन से बड़ा है, वो इसको पार नहीं कर पाते। और गोल्डस्टीन ने यही काम किया। गोल्डस्टीन ने क्या किया था? उसने जो कैथोड यूज़ किया था गलती से, उसमें छोटे छोटे सुराख थे। अब वो सुराख की वजह से यहाँ से जो आपके प्रोटॉन जिसका न्यूक्लियस बचा हुआ था, इनके आर पार निकल गया और तब जा करके इधर ग्रीन, इधर जो है आपकी ग्रीन कलर की फ्लोरोसेंस पैदा हुई। अच्छा ये इतनी बात इतनी बात कह पाए कि भाई इस तरह से एक रेज आती है, कैथोड रेज इधर को चलती है और एक रेज आती है। उनको ये नहीं पता था कि ये पॉजिटिव की बनी है, क्या चीज़ है, क्या नहीं बस उन्होंने बताया कि हाँ इसमें से पार होकर के एक रेज निकल जाती है, इसको उन्होंने कैनाल रेज कहा। इसको सही से स्टडी किया फिर रदरफोर्ड ने। अर्नेस्ट रदरफोर्ड ने क्या किया? बिल्कुल जो जे जे थॉमसन ने एक्सपेरिमेंट किए थे, वही एक्सपेरिमेंट इन्होंने कैनाल रेज के साथ किए। सबसे पहले उन्होंने क्या किया, इधर उन्होंने क्रॉस रख दिया और जब उन्होंने क्रॉस रखा और इधर स्क्रीन पर उसकी शेडो ली तो पता लगा स्क्रीन पर इसकी शेडो बन जाती है। और शेडो बनने का मतलब क्या होता है? स्ट्रेट लाइन में चलना। इसका मतलब जो सोर्स है, जो कैनाल रेज है, वो स्ट्रेट लाइन में चलती है। पहला कंक्लूजन तो वही था सेम कैथोड रेज वाला। दूसरा इन्होंने क्या किया, यहाँ पर वही पिन व्हील रखा और जब यहाँ पर पिन व्हील रखा तो पिन व्हील वो इस तरह से घूमने लगा। इसका मतलब इनमें जो पार्टिकल हैं, ये भी पार्टिकल से बनी है, उनमें भी मास है, वेलोसिटी भी है। सेम वही कंक्लूजन जो पहले वाला था। हाँ, एक थोड़ा अंतर था कि जो पहले वाले एक्सपेरिमेंट में पिनव्हील घूमता था उसकी स्पीड ज़्यादा होती है और इस एक्सपेरिमेंट में जो पिनव्हील घूमता है इसकी स्पीड थोड़ी कम होती है। तो इससे क्या पता लगता है, इसका मतलब मास किसका ज़्यादा होगा? भाई स्पीड अगर ज़्यादा है इसका मतलब मास कम है, और स्पीड अगर कम है इसका मतलब मास ज़्यादा है। तो इससे पता लगा जो पहले वाले पार्टिकल थे यानी कि इलेक्ट्रॉन थे, उनका मास कम है और इन पार्टिकल का मास ज़्यादा है। तीसरी चीज़, जब उन्होंने इसको पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में से पास किया तो पता लगा ये वाली जो रेज हैं अब की बार पॉजिटिव की तरफ नहीं बल्कि नेगेटिव की तरफ मुड़ जाती हैं। इसका मतलब कौन सा चार्ज हुआ उन पर? पॉजिटिव, क्योंकि नेगेटिव किसको अट्रैक्ट करेगा? पॉजिटिव को। तो तीसरी बात ये पता लगी। तो तीन कंक्लूजन निकले, वही एक तो कैनाल रेज जो है स्ट्रेट लाइन में चलती हैं, दूसरा पता क्या लगा कि कैनाल रेज जो है छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी है जिनमें मास होता है, तीसरी चीज़ इन पर जो पार्टिकल है इस पर पॉजिटिव चार्ज होता है। तो इसी को डिफाइन करते हुए रदरफोर्ड ने बताया कि जो कैनाल रेज है जिस पार्टिकल से मिलकर के बनी है वो पार्टिकल है न्यूक्लियस, और न्यूक्लियस में चूंकि वो हाइड्रोजन का था, जब उन्होंने हाइड्रोजन गैस ली थी और हाइड्रोजन का न्यूक्लियस ही एक प्रोटॉन से बना होता है, तो मतलब इस तरह से आपकी प्रोटॉन की डिस्कवरी होगी। छोटे पार्टिकल को उन्होंने कहा प्रोटॉन, तो इस तरह से डिस्कवरी हो जाती है प्रोटॉन की। बचा आपका न्यूट्रॉन, नेक्स्ट पार्ट में न्यूट्रॉन की डिस्कवरी बता देंगे कि वो किस तरह से हुई।